स्वागत है दोस्तों आप सभी का चैनल TechnicalIntellection में। आज हम देखने वाले हैं कि आप व्हाट्सएप पर किस तरीके से अपने मैसेज को सेल्फ डिलीट कर सकते हैं, यानी कि आपका जो मैसेज है वो क्या होगा, वो खुद ही डिलीट हो जाएगा, आपको उसे डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये अभी लेटेस्ट फीचर है व्हाट्सएप का, तो चलिए देखते हैं कि ये किस तरीके से होगा। आपको सबसे पहले व्हाट्सएप ऐप ओपन करना है। आपको उस पर्टिकुलर यूज़र के चैट पर जाना होगा। ये किसी पर्टिकुलर यूज़र का भी चैट हो सकता है या कोई पर्टिकुलर ग्रुप भी हो सकता है। आपको क्या करना है, सिंपली व्यू कॉन्टैक्ट्स पर जाना है। जैसे कि मान लीजिए मैं एक यूज़र के चैट को ओपन करती हूँ। जैसे ही आप व्यू कॉन्टैक्ट्स पर आ गए, आप अगर नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है डिसअपियरिंग मैसेजेस का। जी हाँ, यही वो फीचर है जिसके ज़रिए हम क्या कर सकते हैं, मैसेज को ऑटोमेटिक डिलीट कर सकते हैं। मीन्स हमें क्या करना है, इस फीचर को ऑन करना है। मीन्स हमें क्या करना है, इस ऑप्शन को ऑन करना है और हमारा जो मैसेज है वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा एक टाइम पीरियड में। तो चलिए देखते हैं ये कैसे होगा। आपको सबसे पहले इस ऑप्शन पर टच करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है कंटिन्यू, तो आप क्या करिए, कंटिन्यू पर टच करिए। उसके बाद बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ है, लेकिन आप जैसे ही इसे ऑन करेंगे तो क्या होगा, सेवन डेज़ के बाद ये जो मैसेज है इस यूज़र के साथ आपका जो मैसेज है वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। हमने इस फीचर को, इस ऑप्शन को ऑन किया और अब क्या होगा, हमारा जो मैसेज है वो ऑटोमेटिक एक टाइम पीरियड के बाद यानी कि सात दिन के बाद डिलीट हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये फीचर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि अननेसेसरी जो डेटा होते हैं वो हमारे ऐप में सेव होते जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होता है। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन का यूज़ करके अननेसेसरी डेटा को डिलीट कर सकते हैं ऑटोमेटिकली। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.